सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम क्लास 9th science और 11th physics में है और इससे रिलेटेड कुछ खास तरह के आंकिक प्रश्न आज हम देखेंगे जो लगते रीजनिंग के क्वेश्चन हैं, पर उनको न्यूमेरिकल तरीके से एक साथ एक ही तकनीक से कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जैसे दो वस्तुओं के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल का मान क्या होगा यदि उनके बीच की दूरी आधी कर दें, उनके बीच की दूरी द्विगुनी, दुगुनी या तिगुनी कर दें, एक वस्तु का द्रव्यमान दुगुना कर दें, दोनों वस्तुओं का द्रव्यमान दोगुना कर दें। एक सिंपल बहुत सरल तरीके से हम इस, इसको सॉल्व कर सकते हैं एक जैसी टेक्निक के साथ। देखिए कैसे। जैसे हमें पता है कि जो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम है, चाहे वो नियम आपको यहाँ याद हो या ना हो, ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए इस नियम का कि कैपिटल एम और स्मॉल एम द्रव्यमान की दो वस्तुएं हैं, मतलब एक वस्तु का द्रव्यमान कैपिटल एम है, दूसरे का स्मॉल एम है, और दोनों के बीच की दूरी कितनी है, डी है। तो उनके बीच जो आकर्षण बल होता है उसका सूत्र आप याद कर लीजिएगा, F is equal to G capital M small M upon D square. यहाँ एक वस्तु का द्रव्यमान कैपिटल एम है, दूसरी का स्मॉल एम है, और जी को हम बोलते हैं सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, जिसका ये मान होता है। आज के क्वेश्चंस में केवल इस फार्मूला का ही यूज होगा, G M M upon D square, और केवल ये पता होना चाहिए कि ये है क्या क्या। तो ये दोनों वस्तुओं के बीच का आकर्षण बल है, ये दोनों वस्तुओं के द्रव्यमान है कैपिटल एम स्मॉल एम, और दोनों वस्तुओं के बीच की दूरी है स्मॉल डी। अब क्वेश्चन पे आ जाते हैं सीधे हम। दो वस्तुओं के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण का क्या होगा यदि उनके बीच की दूरी आधी कर दी जाए। तो कोई सा भी इस तरह का क्वेश्चन आता है तो आप सबसे पहले इसको लिखिएगा। ये, ये लाइंस आप बिल्कुल रेडी कर लीजिए कि कैपिटल एम और स्मॉल एम द्रव्यमान की दो वस्तुएं हैं और दोनों के बीच की दूरी डी है, तो उनके बीच जो आकर्षण बल होगा F is equal to G capital M small M upon D square, equation number one. सारे क्वेश्चन में ये इक्वेशन नंबर वन लिखना है आपको। अगर आप इस तरीके से ना लिखें तो भी कोई बात नहीं, आप सीधे लिख दीजिएगा दो वस्तुओं के बीच आकर्षण बल, वो तो यहाँ लिखा ही रहेगा। तो दो वस्तुओं के बीच गुरुत्वाकर्षण का बल F is equal to G M M upon D square, और यहाँ साइड में लिख दीजिएगा कि डी दोनों के बीच की दूरी है या कैपिटल एम स्मॉल एम दोनों पिंडों के द्रव्यमान है या दोनों वस्तुओं के द्रव्यमान है। अब प्रश्न आ रहा है उनके बीच की दूरी क्या कर दें, आधी कर दें। तो अब यहाँ ये जो दूरी है यहाँ कौन है, डी है, इसको आधा करना है, मतलब डी की जगह लिखना आपको डी बटे दो। तो फिर एफ कितना हो जाएगा ये पता करना है। तो ठीक है, डी की जगह डी बटे दो लिख दो और एफ कुछ चेंज होगा तो एफ की जगह हम एफ डैश यूज़ कर लेते हैं, एफ के ऊपर एक डैश लगा देते हैं। तो जो गुरुत्वाकर्षण का बल होगा वो एफ की जगह क्या हो जाएगा, एफ डैश। यहाँ तक तो हो गया इक्वेशन नंबर वन। अब उसके बाद यहाँ चल रहे हैं अपन, इतना लिखने के बाद में यहाँ आ रहे हैं तो गुरुत्वाकर्षण बल एफ डैश बराबर जी एम एम और डी की जगह हो गया डी बटे दो, क्योंकि दूरी कितनी करना है, आधी करना है, तो डी बटे दो का स्क्वायर, ठीक है, दूरी आधी कर दी।
अब दूरी आधी कर दी तो क्या होगा, देखिए ये डी बट डी स्क्वायर हो जाएगा, डी का स्क्वायर डी स्क्वायर और दो का चार हो जाएगा। अब ये चार कहाँ चला जाएगा, ऊपर, डी स्क्वायर बटे चार हुआ ना, डी बटे दो किया तो इसका स्क्वायर करने गए तो डी स्क्वायर बटे चार, चार कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, फोर जी एम एम बटे डी स्क्वायर। हर प्रश्न में ये वाला वापस आ जाएगा एफ, हर प्रश्न में एफ वापस आएगा और इसकी जगह आपको एफ लिख देना है, तो ये चार एफ हो जाएगा। इस तरीके से हम कहेंगे कि ये जो गुरुत्वाकर्षण बल है चार गुना हो जाएगा, मतलब दूरी आधी करने पर गुरुत्वाकर्षण बल चार गुना हो जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में भी पूछे जा सकते हैं, न्यूमेरिकल्स में भी पूछे जा सकते हैं, तो हमें दोनों तरीके से इसको याद रखना है। तो दूरी आधी मतलब डी बाई टू करेंगे तो स्क्वायर होने से चार ऊपर चला जाएगा और सीधे आप दिमाग में रखिएगा कि चार गुना हो जाएगा। अब इसी प्रश्न में थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं कि उनके बीच की दूरी दुगुनी या तिगुनी कर दें तो, है ना, अगर दो गुनी या तीन गुनी कर दें दूरी, मतलब यहाँ पर डी की जगह टू डी लिख दें या थ्री डी लिख दें तो क्या होगा। तो हमने अभी आपको बताया इक्वेशन नंबर वन तक तो आपको चलना ही है, उसके बाद में जब दूरी दुगुनी करें चाहे तिगुनी करें, गुरुत्वाकर्षण बल को चेंज करना है तो उसको एफ डैश लिख दीजिएगा। तो दूरी दुगुनी करना है तो गुरुत्वाकर्षण बल हो गया एफ डैश, है ना, जी एम एम, और दुगुनी कर दी चलिए तो डी की जगह क्या लिख देंगे, टू डी, और टू डी का क्या हो गया, स्क्वायर। अब देखिए क्या होगा, जी एम एम बटे फोर डी स्क्वायर हो गया, दो का वर्ग चार और डी का वर्ग। अब देखिए ये वापस एफ आ गया, आया कि नहीं आया, एफ आ गया ना। तो ये क्या हो गया, देखिए आप जी एम एम बटे फोर डी स्क्वायर हो गया। देखिए जी एम एम बटे four D square, four into D square है, फोर इंटू डी स्क्वायर। यहाँ अगर आप देख रहे हो तो ये ये संख्या तो पूरी एफ है और ये बटे हो गया चार, एफ बटे चार हो गया है, ठीक है ना। देखिए जी एम एम बटे डी स्क्वायर तो एफ हो गया और ये बटा में कौन है, चार है, तो एफ बटे चार, एफ बटे चार मतलब एक चौथाई हो जाएगा उनके बीच का गुरुत्वाकर्षण बल, दूरी दुगुनी करने पर। अगर तिगुनी करना हो तो दो की जगह तीन लिख दीजिए, है ना, जैसे आपने यहाँ दो लिखा था वैसे आप तीन कर दीजिए, तो तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, तो ये नाइन डी स्क्वायर हो जाएगा, मतलब नाइन इंटू डी स्क्वायर हो गया। तो जी एम एम बटे नाइन इंटू डी स्क्वायर हो गया, मतलब एफ एफ अपान क्या हो गया, नाइन हो गया। तो दूरी तिगुनी कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण बल पहले वाले का, पहले आकर्षण बल का कितना हो जाएगा, नवा भाग हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इन न्यूमेरिकल्स को कर सकते हैं, और भी न्यूमेरिकल्स हैं, ये तो दूरी के हुए। चलिए अब द्रव्यमान के कुछ देख लेते हैं। अब दो वस्तुओं के बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण क्या होगा यदि एक वस्तु का द्रव्यमान दोगुना कर दें। ये मैंने आपको बताया पहली इक्वेशन तो यही लिखना है। अब एक वस्तु का द्रव्यमान दोगुना करना है, किसी को भी डबल कर दीजिए, इनमें से एम की जगह या तो कैपिटल एम की जगह टू एम कर दीजिए या स्मॉल एम की जगह टू एम कर दीजिए, तो दुगना कर दीजिए। तो ये नया जो गुरुत्वाकर्षण बल होगा उसको एफ डैश लिखना ही है, जी कैपिटल एम और ये स्मॉल एम वाले को टू एम कर दिया, two M upon D square, तो ये हो गया two G M M upon D square. ये देखिए G M M upon D square की जगह हम लिख देंगे एफ, तो ये हो जाएगा टू एफ। मैं आपको यहाँ ये बताने जा रहा था कि जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, देखिए टू एफ होने से ये क्या हो गया, दो गुना हो गया।
आपको वापस यहाँ पर एफ लेकर आना है, अपने आप आएगा वो, आपको क्या लेकर आना है, वो तो आ ही जाएगा, लेकिन आपको क्या करना है कि बस वो रखना भरे। आप एम की जगह टू एम रखना, द्रव्यमान दुगना है तो टू एम कर दीजिए एक वस्तु का द्रव्यमान, टू आगे ले लीजिए, अपने आप देखिए ये टू इंटू ये G M M point D square two into F हो गया ना, तो ये दो गुना हो जाएगा। और अगर दोनों वस्तुओं के द्रव्यमानों को दुगना कर दें तो, दोनों वस्तुओं के द्रव्यमान को दुगना कर दें तो फिर आप एम की जगह भी टू एम लिखिएगा और इस एम की जगह भी टू एम लिखिएगा, दो बार आपको टू एम टू एम करना है। और वही इक्वेशन नंबर वन तो इसी को रखना, उसके बाद इसको लिखना, गुरुत्वाकर्षण बल एफ डैश बराबर जी और इस एम की जगह भी टू एम और इस एम की जगह भी two M upon D square हो गया ना, दोनों दुगने कर दिए, पहले से दोनों दुगने कर दिए, अब दो दूनी कितना हो गया, चार हो गया। अब देखिए वापस ये आ गया G M upon D square, four G M M upon D square आ गया। देखिए four into G M M upon D square, ये G M M upon D square क्या है, एफ है, तो ये हो जाएगा फोर इंटू एफ, तो ये क्या हो जाएगा, दोनों वस्तुओं का अगर द्रव्यमान दुगना कर दिया तो ये गुरुत्वाकर्षण बल का कितना गुना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। धन्यवाद।